कासी के लोगप्रिय सांसद देश के सश्षी प्रधान मंत्री और दुनिया के सबसे लोगप्रिय राजनेता आधनिय प्रधान मंत्री जी आज कासी में फिर से कासी वाशियों को पहार देने के लिए यहां उपस्तित हुए हैं इस आउसर पर आप सभी कासी वाशियों की ओर से आधनिय प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से स्वागत और अविनंदन भायो वेनो आदनिये प्रधान मंत्री जी का कासी में आगमन पांच सदी के बाद अयोग्ध्या में राम लिला के इंतजार को समाप्त करते वे प्रभुसरी राम लिला के भव्य और दिद्व्य मूर्ति को भव्य मंदिर में बिराजमान कराने के उप्रांत अधने प्रधान मंत्री जी का कासी आगमन हुआ है पीडियां भीद गई युगों समाप्त हो गए लेकिन इंतजार का क्राम तब टूटा जब मोधी जी की दूर दर्सिता उनका मार्ग दर्सन और उनका नित्रित्व पुरा भारत प्राप्त कर रहा है और उन इस्तितियों में प्रभु स्री राम लिला कांतजार सभी भक्तों और सरधानों का समाप्त हुआ अधनिय प्रधान मंत्री जी का कासी आगवन ऐसे समय में अत्यंत महत्तों पूर है और इस उसर पर कासी विश्वनात धाम के बाद अयोत्या धाम में स्री राम लिला का बिराजमान होना अधनिय प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से स्वागत और अभिनंदन करते वे मंजपर बिराजमान केंद्रिय मंत्री डॉक्टर महंद्रनाथ पाणे जी प्रधेश सरकार में मेरे बरिष्ट सयोगी उपमुख्य मंत्री ब्रधेश पाठक जी पनास डेरी के चियर्मेन सी संकर भाई चौदरी जी बारती जनता पार्टी के प्रधेश के अध्यक्स चौदरी भुपेंद्र सिंग जी प्रधेश सरकार में मेरे सयोगी मंत्री गाण जैबीर सिंग जी अनिल दाजभर जी रविंद्र जैश्वाज जी दियासंकर मिस्र दयालू जी ग्रीश संद यादो जी मान्य सांसत मान्य विधायक गण महापोर जिलापंचाद अध्यक समेच सभी हमारे मान्य जन प्रतनिदी गाण, प्रदादिकारी गाण और उपस्तित सभी भाईयो बहनो आज एक साथ प्रधान मंत्री जी पिसले दस वर्स के अंदर कासी वासियों को हजारों करोड उपे की विकास की प्रयोजनाओं को दे करके कासी को एक नए कलेवर के रूप में बैस्विक मान्चित्र पर प्रस्तुत किये हैं कासी क्यों आज एक बार फिर से हजारों करोड उपे की योजनाओं को लेकर के अधनिये प्रधान मंत्री जी का आगमन यहाँ पर हुआ है अभी सामने आपकी बनास डेरी है साड़े छैसो करोड उपे की लागत से यह डेरी बनी है और ऐसा लगता है जैसे हमारे किसानों और पसपालुकों का तो यह आधनिक तीर्थ जैसा है आमधनी को बढ़ाने के साथ साथ भारत की स्थरधा को भी सम्मानित करने और उसके संग्रक्षन का एक नया केंद्र यह डेरी हम सब के लिए यहाँ पर बनी वी है इसके लिए मैं आधनिये प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से आवहर ब्यक्त करता हूँ और बनास डेरी के चेर्मेन पानिसी संकर भाई चौधरी जी को भी हिर्दे से धन्यवाद देता हूँ कि नोंने उत्तर प्रधेस में रूची ली उत्तर प्रधेस की इस उर्वरा भूमी को गौ माता का अस्रिबाद दे कर के न केवल हमारे पसुपानिकों की संब्रदी के लिए उन्होंने इस विसा में अधनिये प्रधान मंत्री जी के मार्ग दर्सन में कारे प्रारम किया बल्कि इसी महाने गौ माता की रक्सा भी हो जाएगी और उसका पूर्ण और उसका आस्रिबाद भी हम सब को प्राप्त हो जाएगा आज प्रधान मंत्री जी के दौरा कासी में धेर सारी प्रियोशनाई दी जा रही है इसमें सिक्सा की भी है स्वास्ते के लिए एक नया मेडिकल कॉलेज कासी को आज प्रधान मंत्री जी के करकमलों से इसका सलान्यास भी होने जा रहा है कासी में पियेच्छु के बाद एक निया मेडिकल कॉलेज यहाभी प्रधान मंत्री जी के करकमलों से होने जा रहा है यहाँ पर जीवन के अलग-अलग छेतर से जुड़ेवे दखभग बारह से चौदह हजार करोड उपे की नई प्रियोजनाओं की सौगाद कुल मिलाकर के दस वर्स में कासी को प्रधान मंत्री जी के द्वारा पैंतालीस हजार करोड उपे की प्रियोजनाए न भूतो न भौस्यती कायम संकल कभी नहीं हुआ वो मोदी जी ने करके दिखाया आज इन सभी प्रियोजनाओं के लिए आदने प्रधान मंत्री जी का मैं धिर्दे से स्वागद रविनंदन करता हूँ वयो बेनों हम सब जानते हैं कि प्रधान मंत्री जी ने देश को एक नई दृष्टिती है एक नई पैचानती है एक नया भारत का दर्शन हम सब भारतवासी कर रहे हैं यह नया भारत जो बैस्विक मंज पर अपने नागरिकों को सम्मान भी देता है शुरक्षा भी प्रदान करता है उनकी संब्रिदी का मार्ग भी प्रसस्त करता है और उनकी आज्ता और आजीवका को भी पूरा ध्यान रखता है ऐसे युग पुरुष के रूप में भारत को एक नई जिसा देने वाले भारत को एक नया नित्रत्व देने वाले नए भारत के नए सिल्पी और विक्षित भारत के संकल्प के साथ हम सब भारत वासियों को इस संकल्प के साथ इस नए भारत के साथ जोड़ने वाले आदनिये प्रधान मंत्री जी का आज उनीकी कासी में आप सभी कासी वासियों की और से प्रदेश वासियों की और से हिर्दे से स्वागत और अविननन करते हुए मैं आप सब को भी पनास देरी के साथ साथ इन सभी प्रयोशनाओं की हिर्दे से बदाई देता हूँ, अपनी सुपकामनाई देता हूँ, धन्यबाद जैहिए!